लगतार आपको सभी नगर निगम चुनाव का हाल बता रहे हैं और बता रहे हैं कि मेर चुनाव को लेकर क्या कुछ वहाँ पे चल रहा है और कौन सहर का मेर बनेगा इसके साथ ही डिप्टी मेर का भी हम लोग हाल बता रहे हैं इससे पहले आपको हमने मोतिहारी और सासाराम का हाल बताया है अगर आपको यह जानना है तो आप हमारे चैनल पे जाके उस वीडियो को देख सकते हैं लेकिन आज आगे हम बात करने जा रहे हैं गया नगर निगम की और इसके अलावे जो है भागलपूर नगर निगम की बात करेंगे कि गया में क्या कुछ हुआ है और किसका पलरा गया में भारी है इसके अलावा भागलपूर का मालिक कौन बने जा रहा है इस पर भी हम चर् धनबल का भी इस्तमाल हुआ पार्टी पॉलिटिक्स भी चली जाती की भी पॉलिटिक्स हुई तो तमाम समिकरन साथे गए तो इसके बाद गया का क्या महौ लग रहा है कि गया का अगला माली कौन बनेगा परमिर जी मैदान में तो बहुत लोग हैं लेकिन अंतों कत्वा ना दो नाम चल रहा है और इनका प्लस पॉइंट जो है सोच ने बताया है कि ये को रोना में काफी सक्रिये थे उन्हें कोरोणा काल में जब लोगों की जरूरत थी तब मदद के लिए तयार थे तयार था उन्होंने मदद भी घ्या ठीक है और अब बात करें पाथी पॉलिटिक्स कि प्लस पॉइंट क्या है प्रदे के पीछे से महागरबंदन का समर्थन है और दूसरी चीज की जातिय समर्थन तो मिलता ही मिलता है तो पासवान जाती से आते हैं वहां से 50% पासवान के साथ है तो उसमें से कुछ 50 50 50 का बटवारा है क्या है कि को ना तो जात देखा गया मदद सब को किया दरवाजा सबके लिए खुला गया तो कहीं न कहीं यह जो असर है वह अन्य जातीयों पर परह होगा और अन्य तबक्ये कि लोग ने भी बिरेंद्र पाश्वान को इस काम के लिए चुना होगा जीए और मेर भी रहे हैं हैं और गया सहर में उन्होंने काम भी चया है पहले से भेतर काम हुआ है तो कहीं नहीं कहीं इसका भी एक फाईदा जो है विरिंद्ध-पासवान को मिलते हुए दिखाई दे रहा है और लोगों ने अपना समर्थन जो है बिरेंद्ध-पासवान को दिया है इस बात की की चर्चा जो है वहां के लोग कर रहे हैं अब ये भी आप बता दीजी आपने जैसे बताया कि प्लस इनको महागडबंधन का मतलब जो उनका वोट समी कर रहे हैं एमवाई का ठीक है तो मुसलमान भी गया कि जो हैं वो इनके साथ गया है जी विरेंदर पास्वान के साथ और परबीर जी श्क क्यों मेल भी रह चुकई हैं भीजय पिसे तो भीज़य से नाता रहा है इसको नाहीं सकते हैं तो आप बिजयअबी का भी शमर्ळबंधन मिखार तो यही है कि इनको महागडबंधन और इनको बिजये पकास अनुर में उ मुल होते हैं किसी भी पाटी ने कहीं पर भी नहीं किया है जे लेकिन जो लोकल नेता है जो संगठन है उसका इस्तमाल हुआ है मतलब यह गया में इस बात की चर्चा है और लोग कह भी रहे हैं कि जो पाटी के कार्य करता है बीजेपी की जो कूल कार्य करता है वो उन्होंने स्यामद्योप पसवान को अपना मत दिया है इसके अलावा जो स्वन्ड है वो जो है स्याम्दोपासवान के तरफ गये हैं क्योंकि बीजेपी ठेक है बीजेपी है तो स्वन्ड भी बनिया ब्राह्मन रुमियार राजपूत है ना ये भी है तो ये देखिए यहां पर बहुत ही दिल्चस्प है कि यही स्वामिकरन पर अभी विहार में भी राजनीती हो रही है जिस तरह से महागडवन्दन का निर्मान हुआ है और दूसरी तरफ जो है बीजेपी जिस गट जिस वोट बैंक के सहारी चुनाव लग रही है तो वही जो आपका नजारा है यहां पर आपको गया में मेय अपरी नाम आएंगे तो हार जीत का अंतर को बरांतर नहीं हो सकता है तिसरा को मजबूत पक्षभी नहीं यहां पर दिखाई दे रहा है जो कि बिरेंद्र प्रस्वान या फिर तो पर श्यामद्यों पश्वान का गेम विगारे जो लराई है यहां पर आमने सामने की बताया जा रहा है कि थोरा सा ब्रेंद पस्वान का जो पल रहा है भारी लेकिन वो तो एब येम जब खुलेगा जब वोटों की इंती होगी जब परिनाम साम तक सामने आएंगे तब पता चलेगा जिए बाजी कौन मार ले गया प्रेंद पस्वान चुनाव जीते हैं या फि उप मेयर का होता है तो उप मेयर में किया कुछ हुआ है यहां पर कितने मजबूत धावेदार को यहां और सा प मैया ड़ाही की टूर और दूसरा दिल्चस्प चीज़ यह है कि चिंता देभी हमेसा नगर कर्मियों के लिए नगर निगम के कर्मियों के लिए अब परिवार जूरे हुए हैं इसके अलावे वह दो चाल फोट इधर उधर भी कर सकते हैं व्यक्तिकत तरीके से तो कहीं ना कहीं यह बड़ा चिंता देवी के सांस जो है नगर कर्मियों का साथ है लेकिन वहीं दूसरा नाम जो चल रहा है दिब्यानंद का चल रहा है अच्छा मटका चाप मटका चाप लेकिन दिल्चस्प बात यह है कि ना इनको किसी पाटी का समर्थन मिल रहा है ना किसी जाती विशेस का समर्थन मिल रहा है यह सुरू से समाध सेवा में रहे हैं है और इसके अलावा कोई क्या बोलते हैं पांटी के बंधन में भी नहीं है अगर माल लीजे कि ले समर्थन दे दिया तो महा choice नहीं करेंगे महा गर्दबन्दлов ने समर्थन कर दिया तो इनके लिए ये फुला रास्ता है कि महा कड़ बंधन भी आएगा बीजेपी भी आएगा सब्जात के लोग भी आए है तो यह तो दोनों ही अगर देखा जाए उम्हारों का तो जो है जो बेस है वो बता रहा है कि काफी दिल्शस्पर आप पर पर जब तो लोगों ने खुल के बोला है कि माई मैंने तो वोट दिया है और और जिस हिसाब से दिव्या अनंद दावई भी कर रही है कि चुनाव वही जीत रही है लेकिन दूसरे तरफ चिंता देवी का भी दावदारी काफी मजबूत है तो देखना होगा कि डिप्टी मेर में चिंता देवी बाजी मारती है या है यहां अब इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और भागलपूर नगणिगम की बात करते हैं और बरा सहर के हिसाब से काफी मजबूत दावदार जो और वह शुनाव्यों मैदान में थी क्यंट-स जो नेता हैं वो इनके लिए चुनाव परचार कर रहे हैं ते क्या करें किसी की पतनी चुनाव लग रही है तो किसी की पतोह चुनाव लग रही है और इसके आलावे जो है समात सेवी भी जो है वो यहाँ पर देखने को मिले हैं जो मजबूती से दावदारी कर रहे हैं तो भ प्राज कमल इस पेचीदा खाहानी को आप असानी से हमारे दस्रकों समझाइए कि यहां पर हुआ क्या है और हुने वाला जी परमपीर जी भागलपुर में तीनों लवाई महिलाओं के बीच में हैं इस बार तीन लोग आई हैं कांटेक्टर में तीन लोग हैं इसमें बसुंद्रालाल का मनें चल रहा है नाम तमटम चाप डाक्टर बसुंद्रालाल एक डॉक्टर भी है और इनका छवी हिंधुवादी चवी हिंदु मनलम कोर्र कतर वाधि कले ती इनके जो विभक्ष में काटेक्ट कर इनको दे रही हैं गजाला परवीन हां उनके तरफ मु के जो अपने हिंदू थे जो अपना जहां अलग अलग बाट रहा थे वह भी बाटना उचीत ना समझे और एक्थफा जो है जो है जिर्ट छो समाजी करता रही था जी, हैं तो कहीं न कहीं मतलब जब मैधान में गजाला परवीन को कोई मजबूत हिंदू नहीं दिखा टकर देने वाला तो बीजेपी के लोग या फिर हिंदुवादी संगठन के लोग मजबूरन डॉक्टर वसुजरा बजरामिदल हो गया आरेसे सो गया मैंने भी मैं भी जब खेज संख्या में भीर देखने को मिल रही थी डॉक्टर वसुजरा लाल के पीछे जो है भगवादारी पूरी तरह से खुलकर खुलियाम भूम रहे थे तो कहीं न कहीं जो है हिंदुवादी मांसिक्ता के जो लोग है जो हिंदु हैं वो इनके साथ यहां पर खड़े हैं परंब आस्तर में ही और निर्वर्तमान वेयर हैं मत्यार सिमा साह के पास भी वीजे पी का बैंक आया है और माना जाता है कि वहाँ दो फॉब्ड़ चलता है हम तो जो असिवनी चौब़े गुट के विजे पी के लोग हैं जी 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 वो सीमा साह को समर्थन दे रहे हैं और जो बी सीमा साह के साथ है और जो वहां के दूसरा गूट है ठीक है जमीन पर काम करते हैं दूसरा जो गूट है वो जो है वसुंद्रा लाल के साथ है तो ऐसे भी बीजेपी 50-50 इधर उदर हो रही है लेकिन महागट बंदन कहा है महागट बंदन तो गजाला परवीन जी को अगर देखा जाए तो गजाला परवीन के पास मुस्लिम वोट है ठीक है इसके साथ यादों का भी वोट जा रहा है और नितीज कुमार की पार्टी का कितना वोट इनके पास जा रहा है पीछरों का समर्थन कितना मिल रहा है यह भी तो यहां पर एक तरफा जो है गजला परवीन के पास जा रहा है अगर इस हिसाव से भी मिलाया जाए तो गजला परवीन का जो पलड़ा है कमजूर नहीं बलकि भारी ही लेकिन डाक्टर असुंद्रा लाल का भी पलड़ा जो है का भी मजबूत है क्योंकि यह डॉक्टर सेमी है इसके अलावे इनका भी अपना अलग प्रभाव है इसके अलावा हिंदू संगठन के साथ इनका तान्मिल बढ़िया है इससे भी नकारा नहीं जा सकता है दूसरी तरफ सीमा साब ही जो है मजबूती से इन्होंने इस चुनाव को लड़ा है तो इन्हें भी आप के लिए कितना बढ़εις के से काम किया उस वोट को इधर किरा पार इसके अलावा यह देखना होगा कि क्या घजला प्रावीन के साथ। बंदन पूरी तरह से साथ था क्या महागट बंदन के जितने साथ डल है क्या उन्होंने गजला परविन ऐसे तो दिखें ये जो हम लोग चार्चा कर रहे हैं पार्टी का ये कोई ओफिसियल नहीं है लेकिर वहां की जो कारिकरता है जो जमेनी इस्तर के जो नेता है जो छोट सांव किया इसलिए हम लोगों को इन पार्टीं का नाम नाम लेना पंठाइक तो इस ऐसे पार्टी ने ओफिस्कल्क तौर से किसी अगर निगम चुनाहं में किसी वी उमिदवार को किसी भी पार्टी में समर्थन नहीं दिया बता देखिये लग तो रहा है कि है कि lecture व्यgang में बटी है लेकिन समाजी करेकरता जो है जमीनी अस्तर के करेकरता है वो इनके साथ है तो कभी भी जमीनी अस्तर के जो करेकरता होते हैं उनका पडला मजबूत होता है पकड़ मजबूत है जमीन पर हो रहते हैं हावावाई तो नेता है नहीं तो कह सकते हैं कि डॉक्टर वस कौन-कौन जो नाम है वो डिप्टी मेयर बन सकते हैं तो राश्कमला पता देखें प्रभी प्रमीर जी डिप्टी मेयर के लिए भी दो नाम आ रहे हैं ठीक है और यहां डिप्टी मेयर में भी वही धर्मे की आता आ गई है तो यहां पर दो नाम चल रहे हैं संतोष कुमार सा और दूसरा नम डॉक्टर सलाव दिन अहसन है तो इनको मुस्लिम वोट एक तरफा गया है अहसन साहब को और संतोष कुमर साह को हिंडू वोट मिले हैं तो मतलब यहां पर आप समझ सकते हैं जब हिंडू बनाम अगर मुस्लिम हो जाए तो फिर आप भागलपूर का अगर जीट पोल था कितना सही है कितना गलत है आप इसका अखलन लगा सकते हैं तो अभी के लिए इतना ही और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं करते तुरंत कर लें इस वीडियो को लेकर आप क्या सोचते हैं आपके मन में क्या लगता है कौन यहां से कर लें धनले बाद